नमस्कार। आज 2 सितंबर डॉक्टर शशि शुक्ला की पुण्यतिथि पर मैं Anima Upadhyay उन्हें शत शत नमन करती हूँ और उन्हीं की कही कुछ पंक्तियाँ उनके काव्य संकलन अंकुरण से पहले से मैंने ली हैं, जो मैं उन्हें श्रद्धा सुमन के रूप में अर्पित करती हूँ। शीर्षक है, मत पूछो। तो सुनिए उनकी कही कविता, मत पूछो, मेरी यानी Anima Upadhyay की आवाज में। मत पूछो घर गांव गली से क्यों ये सूने पनघट हैं। मत पूछो घर गांव गली से क्यों ये सूने पनघट हैं। क्यों पियराए से चेहरे हैं, नैनों के रीते घर हैं। क्यों पियराए से चेहरे हैं, नैनों के रीते घर हैं। मत पूछो घर गांव गली से क्यों ये सूने पनघट हैं। क्यों पियराए से चेहरे हैं, नैनों के रीते घर हैं। भारी बूटों की प्रतिध्वनियां थर्राती अंधियारे को। भारी बूटों की प्रतिध्वनियां थर्राती अंधियारे को। हर कूचे और चौराहे पर बस गिद्धों के जमघट हैं। हर कूचे और चौराहे पर बस गिद्धों के जमघट हैं। भारी बूटों की प्रतिध्वनियां थर्राती अंधियारे को। हर कूचे और चौराहे पर बस गिद्धों के जमघट हैं। नहीं किसी को फुर्सत मुड़कर देखे घर गलियारों को। नहीं किसी को फुर्सत मुड़कर देखे घर गलियारों को। दम भर सांस नहीं ले पाते इतने सारे झंझट हैं। दम भर सांस नहीं ले पाते इतने सारे झंझट हैं। नहीं किसी को फुर्सत मुड़कर देखे घर गलियारों को। दम भर सांस नहीं ले पाते इतने सारे झंझट हैं। जंजीरों में जकड़ी भय से त्रस्त धरा ये कहती है। जंजीरों में जकड़ी भय से त्रस्त धरा ये कहती है। खूनी खंजर बांध पाँव में नाच रहे कैसे नट हैं। खूनी खंजर बांध पाँव में नाच रहे कैसे नट हैं। जंजीरों में जकड़ी भय से त्रस्त धरा ये कहती है। खूनी खंजर बांध पाँव में नाच रहे कैसे नट हैं।
रौन दिए हैं मंदिर मस्जिद चंद दरिंदों ने आकर। रौन दिए हैं मंदिर मस्जिद चंद दरिंदों ने आकर। उल्टी फटी नकाब कहीं पर उघड़े उघड़े घूंघट हैं। उल्टी फटी नकाब कहीं पर उघड़े उघड़े घूंघट हैं। रौन दिए हैं मंदिर मस्जिद चंद दरिंदों ने आकर। उल्टी फटी नकाब कहीं पर उघड़े उघड़े घूंघट हैं। भोड़ा राग अलाप रहे हैं, बगुले ध्यान लगाए कुछ। भोड़ा राग अलाप रहे हैं, बगुले ध्यान लगाए कुछ। इसी सड़क पर आगे चलकर बने हुए शांतिवट हैं। इसी सड़क पर आगे चलकर बने हुए शांतिवट हैं। भोड़ा राग अलाप रहे हैं, बगुले ध्यान लगाए कुछ। इसी सड़क पर आगे चलकर बने हुए शांतिवट हैं। इसी सड़क पर आगे चलकर बने हुए शांतिवट हैं। मैं पुनः डॉक्टर शशि शुक्ला को हृदय से याद करते हुए उन्हें नमन करती हूँ। नमस्कार।